नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत करते हैं आपका Bharat Live में। Bihar की राजनीति में लगातार जिस तरह की खबरें आ रही हैं उसे देख करके आप भी अंदाजा कर रहे होंगे कि आखिर हो क्या रहा है। जहां एक तरफ तेजस्वी यादव जो नेता प्रतिपक्ष हैं, उनकी शादी हुई, घर में खुशियां थी, लेकिन अचानक से उस खुशी में माहौल ऐसा बदल गया जिसमें मामा ही विरोध में खड़े हो गए। साधु यादव ने जिस तरह से इस शादी को लेकर के कटघरे में खड़ा किया लालू परिवार को, उसके बाद से लगातार अब चर्चाएं शुरू हो गई, शादी की चर्चा पीछे हो गई और कहीं ना कहीं पारिवारिक जो ये हित नाता के, के बीच में और साधु यादव के इस हमले के बाद अचानक से लालू परिवार स्तब्ध हो गया। हालांकि Bihar की राजनीति में जो तेजस्वी यादव से राजनीतिक विरोधी भी हैं वो भी बधाई दे रहे थे और शुभकामना दे रहे थे, तेजस्वी यादव के इस कदम को सभी सराह रहे थे, लेकिन एकमात्र ऐसे शख्स थे जो इस शादी को गैर जरूरी बता रहे थे और कहीं ना कहीं कलंक बता रहे थे। इतना ही नहीं, उन्होंने तो यहां तक शब्दों की मर्यादा को तार तार करते हुए तेजस्वी यादव के पटना आने पर यादव समाज द्वारा क्या कुछ करने को कहा था वो सारी बातें आपने सुनी होगी। लेकिन अब और ज्यादा ये घातक होता जा रहा है। कहा जा रहा था कि कहीं ना कहीं साधु यादव के साथ बेहतर संबंध है तेजप्रताप यादव के, मीसा भारती के, लेकिन अचानक से जिस तरह से चीजें सामने आई उसने स्पष्ट कर दिया कि कहीं ना कहीं अब मामला पहले वाला नहीं रह गया है। तेजस्वी यादव इन सारी बातों को लेकर के बिल्कुल चुपचाप हैं, लेकिन तेजप्रताप यादव जो खुद को कृष्ण कहते हैं, उन्होंने बड़ी मजबूती के साथ इन सारी बातों को रखा और इतना ही नहीं, उन्होंने भी शब्दों की कई मर्यादाओं को ध्वस्त करते हुए स्पष्ट तरीका से अपने मामा को हत्यारा तक कह दिया है। सारी खबरें आपने सुनी होगी, लेकिन उससे बड़ी खबर हम आपको बताने जा रहे हैं। कहीं ना कहीं तेजप्रताप यादव का अपने मामा साधु यादव से पंगा लेना बहुत भारी पड़ने वाला, बहुत महंगा पड़ने वाला है, क्योंकि साधु यादव ने स्पष्ट तरीके से अब खुलकर कह दिया है। एक निजी चैनल से बातचीत, लगातार उनके यहाँ चैनलों का जमावड़ा लगा हुआ है। हालांकि यह भी कहा जा रहा है कि टीआरपी बटोरने के लिए और सुर्खियों में आने के लिए अचानक से साधु यादव ने इस तरह का एक्ट किया है, लेकिन साधु यादव तो पहले से सुर्खी में है। जब भी लालू प्रसाद का नाम आता है तो साधु यादव का नाम ऑटोमेटिक जुड़ जाता है। अब इन सब बातों को लेकर के साधु यादव ने स्पष्ट तरीके से जब उनसे पूछा गया कि आपके चरित्र को लेकर के, आपके राजनीतिक जीवन को लेकर के और आपको परिवार से अलग करने को लेकर के कई कहानियां कही जाती हैं। कहा यह जाता है कि आपने लालू प्रसाद के शासन में बहुत ऐसी बातें की हैं जिस पर गंगाजल फिल्म भी बनी थी। जैसे ही ये बात सुनते हैं भड़क उठते हैं साधु यादव और कहते हैं कि जिस समय ये सब कुछ हो रहा था मैं यहां था ही नहीं।
मैं सिंगापुर में था और जब मैं लौट करके वहां से आया उससे पहले सिंगापुर में फोन करके मुझे लालू प्रसाद ने बताया कि इसका विरोध करो, यह फिल्म हमारे ऊपर बनी हुई है और इस फिल्म का विरोध होना चाहिए। हालांकि आपको याद होगा कि महारानी फिल्म को लेकर के भी बहुत सारी बातें की गई थी, लेकिन जब इन सब बातों को लेकर साधु यादव और तेज प्रताप यादव के बीच में बहुत कुछ चल रहा है तो उसमें शुरुआत हुई तेज प्रताप यादव से, और तेज प्रताप यादव ने भोजपुरी में अपने मामा को हड़काया। कैसे हड़काया हम आपको बताते हैं। उन्होंने एक ट्वीट करते हुए लिखा कि रुको हम आवतनी, Bihar आई तो गर्दा उड़ा देब। यानी कि मामा को बोले कि हम तहार गर्दा उड़ा देब। गर्दा उड़ा देंगे सब तो जरूर जानते बानी कि भोजपुरी में कौना कौना जगह यूज कइल जाला। ओकरा बाद बड़ बुजुर्ग बाड़ तनिक औकात में रह, औकात में रहल सीख भी ल, पैजामा से बाहर अइब तो कोनो जरूरत नहीं खे, यानी कि पैजामा से बाहर आवे के कोनो जरूरत नहीं खे। इसके बाद इतना ही पर नहीं रुके, पुतला दहन तक उनकी टीम ने किया। जो उनका जनशक्ति परिषद है उसने पुतला दहन किया और जम करके इस पर, आपने देखा खबरों में आपने देखा ही होगा। उसके बाद जो कहानी रची गई वो कहानी और बड़ी हो गई, जहां एक तरफ रिएक्ट किया साधु यादव ने इन सारे मुद्दे पर और कहा कि मैं एक एक पोल खोल दूंगा, खुद मुझे बदनाम करने के लिए लालू प्रसाद ने साजिश रची थी, खुद का दामन बचाने के लिए, लेकिन बच नहीं पाए। आज जेल में कौन है इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। साधु यादव पूरा उखड़े हुए थे। आपको पता है कि साधु यादव हाल फिलहाल में ही जब लालू प्रसाद जेल से बाहर आए थे तो अस्वस्थ चल रहे थे तो मिलने भी गए थे, लेकिन शादी के इस माहौल के बाद जिस तरह का चीज सामने आ रहा है, जिस तरह से एक राजनीतिक परिवार की दशा देखी जा रही है, याद आ रहा है रामविलास पासवान का वो समय जब रामविलास पासवान नहीं रहे, उसके बाद से क्या कुछ हुआ उस पार्टी का। हम बार बार ये कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव, लालू प्रसाद, राबड़ी देवी और उनके परिवार के सदस्यों के लिए एक ऐलान की घड़ी है। ये ऐलान को कितना जल्दी वो समझ पाते हैं ये एक अलग बात है। दूसरी तरफ तेज प्रताप यादव ने और भी विस्फोटक अंदाज में कहा है कि हमारे ह, ह, जो मामा हैं वो हत्यारे साधु यादव से संबोधित किया उनको। हत्यारे साधु यादव का पुतला दहन कर छात्र जनशक्ति परिषद द्वारा किया गया, इसके लिए मैं उन्हें धन्यवाद देता हूं। हमारी मां बहनों की इज्जत को सरेआम, देखिए सुनिएगा शब्द और शब्दों की मर्यादा, कि हमारी मां बहनों की इज्जत को सरेआम बेइज्जत करने वाले उस कंस को मेरा खुला निमंत्रण है कि अगर अपनी मां का दूध पिया है तो मैदान में आके कर ले दो दो हाथ। अब आप अच्छी तरह समझ गए होंगे कि आखिर ये सब किस दिशा में जा रहा है। निश्चित रूप से पटना आने से पहले जहां एक तरफ तेजस्वी यादव की शादी का जश्न मनाने की तैयारियां आरजेडी के लोग कर रहे थे, वहीं मामा साधु यादव के बयान के बाद से माहौल गर्मा गया है। और जैसे ही तेज प्रताप यादव पटना में कदम रखेंगे उसके बाद का माहौल गर्म होगा, तेजस्वी यादव आएंगे उसके बाद क्या कुछ होगा, और पूरे इस घटना पर हमारी तो नज़र बनी हुई है, लेकिन एक परिवार का ये झगड़ा कहीं ना कहीं राजनीतिक विरासत की जंग का एक नमूना ही बनकर रह गया है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ, खबरें अभी और भी हैं, लगातार जारी हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।